जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही, माँ के आशीर्वाद से ही फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आप भी जो है घर में नए घर में नई गृहस्थी जो है बसाने जा रहे हैं या कोई नई नवेली दुल्हन जो है अपने शादी के बाद घर में जा रही है, ससुराल जा रही है, तो उसको कौन सी ऐसी बातें होती हैं जो अपने घर के प्रवेश करने में, घर प्रवेश में जो है ज़रूर अपनानी चाहिए और जो है उससे उसका गृहस्थ जीवन या फिर जो लोग जो है नया गृहस्थी, नया घर बनाते हैं, गृह प्रवेश करते हैं और पंडित जी से, पंडितों से आप पतरा दिखवाते हो, आप मुहूर्त निकालते हो, उससे पहले भी आपको ये बातें स्वयं अपने आप अपने घर के लिए करनी चाहिए। इससे आपके घर के अंदर कभी भी किसी भी तरह की बुरी शक्तियाँ, बुरी नज़र, घर के अंदर कोई भी कलह कलेश, घर के अंदर अशांति या घर के अंदर कोई भी दरिद्रता नहीं आती है। आज मैं आपको वही उपाय बताने वाली हूँ जो आपके घर के लिए बहुत ही ज़्यादा कल्याणकारी होने वाले हैं। मेरे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ भी आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले ही पहुंच जाए। क्या बात कर रहे हैं कि हमारा जो घर एक मंदिर होता है, ये सभी लोगों को पता है कि घर में जो है हम घर हमारा एक ऐसा होता है जहाँ पे हम सुकून से रहते हैं। जैसे कि एक चिड़िया अपने घोंसला बनाती है और घोंसले के अंदर जो है जब वो बैठती है तो उसको बहुत सुकून मिलता है, उसके पंखों को जो है आराम मिलता है, उसके मन में जो है एक भय ख़त्म हो जाता है कि वो अपने घर में जो है अपने घोंसले में आ चुकी है जहाँ पे वो सुरक्षित है। ऐसे ही इंसान भी जब अपने घर में प्रवेश करता है, जब वो अपने गृह nayaghar बनाता है, नई गृहस्थी बसाता है, तो उसके मन में भी यही रहता है कि हमारे घर में हमेशा सुख शांति समृद्धि रहे, घर के अंदर अन्न की, धन की, किसी भी चीज़ की कोई कमी ना हो, घर के अंदर कभी भी कोई भी आपस में लड़ाई झगड़ा ना हो, किसी की अकाल मृत्यु ना हो, कोई भी बीमार ना रहे, हर तरह का सुख हमें मिलता रहे। तो आज जो है इन सुखों को अगर आप पाना चाहते हैं, आप भी सुरक्षित रहना चाहते हैं घर के अंदर, तो आपको गृह प्रवेश से पहले कौन सी ऐसी बातें होती हैं जो आपके घर के अंदर ज़रूर आपको अपनी रसोई में, अपने घर में करनी है। जैसे कि अगर आप नई नवेली दुल्हन हैं, आप जो है घर गृहस्थी बसाने जा रहे हैं, आप जो है ससुराल में पहली बार जा रहे हैं, तो आपको जब आप रसोई बनाओगे, जब आप अपना खाना बनाओगे, तो खाने में जो है खाने से पहले आपको खाना बनाने से पहले अपने अन्नपूर्णा, माँ अन्नपूर्णा का ध्यान करना चाहिए और अपने इष्ट का तीन बार आपको सिमरन करना चाहिए, तीन बार जयकारा लगाना चाहिए। जैसे कि सचियाँ जोता वाली माता तेरी सदा ही जय, जयकारा माँ शेरा वाली दा, इस तरह से आप बोलकर जो है गृह जब चूल्हा स्टार्ट करते हो तो आपको जयकारा जरूर बुलाना चाहिए। जय श्री राम, जय श्री राम, इस तरह का जयकारा, जो भी आपके इष्ट हैं उनका नाम लेकर आपको चूल्हा जो है जलाना है। ये बहुत बड़ी बात होती है। इससे आपके घर के अंदर आपके जो इष्ट हैं उनका हमेशा ही वास रहता है। और उसके साथ ही साथ आपको अपने कुल देवी देवताओं का ध्यान करना है, अपने पितृ देवता का ध्यान करना है, उनका भी ज़रूर आवाहन करना है कि हमारे घर में जो है आपका भी उतना ही हम स्वागत करते हैं, उतना ही जो है आपको आमंत्रित करते हैं कि आप हमारे घर में आइए और हमारे घर की घर गृहस्थी को सुखमय आनंदमय बनाइए। ये तो हो गया नई नवेली जो दुल्हन आती है उसके लिए। अब आप नए घर में प्रवेश कर रहे हैं, आपने नया मकान बनाया है, nayaghar बनाया है, उसके अंदर आप जा रहे हैं तो आपको क्या करके जाना है। सबसे पहला जो आपके लिए उपाय है वो आपको अपने घर के आंगन में तुलसी का पौधा जरूर लगाना है। नए घर में प्रवेश करने से पहले सबसे पहले आप अपने घर में तुलसी का पौधा ले जाकर स्थापित कीजिए। और जो है तुलसी का जो पौधा होता है, इस पे मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, आप उसकी पूरी जानकारी उस वीडियो में ले सकते हैं। पूर्व दिशा की तरफ आपने ये तुलसी का पौधा रखना है और माता तुलसी का आगमन आ, उनका ध्यान करना है और ये कहना है कि हमारे घर में हमेशा जिस तरह से आप हरी भरी रहती हैं उसी तरह से हमारा जो ये घर है, हमारी जो गृहस्थी है, इसके अंदर हमेशा सुख शांति रहे। फिर उसके बाद आपको अपने कुल देवी देवताओं का ध्यान करना है, अपने पितृ देवता का ध्यान करना है, अपने इष्ट देवता का ध्यान करना है। घर के अंदर जो है अगर आप अखंड रामायण का पाठ करवा रहे हैं या कोई दुर्गा सप्तशती का पाठ करवा रहे हैं, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करवा रहे हैं, भागवत कथा करवा रहे हैं, जो भी आप विधिवत तरीके से करवा रहे हैं वो आपकी अपनी इच्छा है, आपकी श्रद्धा अनुसार होता है। आपको पाठ हनुमान चालीसा का भी आप करवा सकते हो, दुर्गा चालीसा का पाठ भी करवा सकते हो, बजरंग बाण का पाठ भी आप करवा सकते हो, आप रामायण का पाठ भी करवा सकते हो, सुंदरकांड का पाठ भी करवा सकते हो, महामृत्युंजय मंत्र का भी जाप करवा सकते हो, वो आप अपनी इच्छा से करवा सकते हैं। ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा कल्याणकारी रहते हैं, शुभकारी रहते हैं, आपके घर के अंदर की सुख शांति को बरकरार रखते हैं। अब आपने रसोई में हमेशा जो भी मिष्ठान आप बनाते हो, जो भी मीठा आप बनाते हो, सबसे पहले आपको भगवान जी को भोग लगाना है। अपने देवी देवताओं को भोग लगाने के बाद जो है आपने किसी भी छोटी कन्या को वो भोग खिलाना है। जो भी घर के अंदर छोटी कन्या है, सबसे पहले उस कन्या के हाथ में आप मीठा खिलाइए, उसको खिलाइए और जो है उसके बाद पूरे परिवार में ये भोग बांटिए। आपके घर के अंदर कभी भी कोई भी दिक्कतें नहीं आएगी, आपकी गृहस्थी जो है सुखमय आनंदमय हो जाएगी और गृहस्थी के अंदर किसी भी तरह की दरिद्रता, रुकावटें जीवन के अंदर कभी भी आपको पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी और ऐसी ही वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और ये वीडियो जो है अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए ताकि और लोगों तक जो है वीडियो की वीडियो का जो है ज्ञान मिल सके, उनको भी इस तरह की बातें पता चल सके। आशा करती हूँ। जय माता की, जय माता की, जय माता।